कुमुद होता है वाटर लिली का फूल और अरुनावती होता है अरुनमाने होता है लाल और अरुनावती के मतलब है लाल मिट्टी है लाल जैसा कुछ बाल बगगो कथा गाथा नमबर साथ राजा पसंदी यानि प्रसंजीत जो कौसल नरेस है या कौसल राजय के राजा है अब राजा तो राजा होता है राजा में बहुत सारी बाते हैं राजा को एक सेवक की इस्तरी और पतनी पे मोह हो गया प्यार हो गया लट्टू हो गया तो राजा ने उस इस्त्री को प्राप्त करने के लिए क्योंकि इस्त्री को प्राप्त करना चाहते हैं मगर पाप करम भी नहीं करना चाहते और ऐसा भी नहीं है कि किसी को पता चले तो तिगड़ा मुल एक चाल लगाई वो चाल ये लगाई कि इस सेवग को ऐसा काम करें जो ये ना कर पाए और उसके बदले में इसको मिर्तुदंड दे दिया जाए तो उसको आदेश दिया कि आप जाओ और उस नदी से वाटर लिली का यानि कुमुद का एक फूल लेके आओ और साथ मैं आरोन वती लेके आओ लाल मिट्टी लेके आओ और ये सूरज छिपने से पहले लेके आने हैं आपको अगर आप सूरज छिपने से पहले दरवार में हाज नहीं हुए लेके तो आपको मिर्तुदंड दे दे जाएगा सेबग क्योंकि उस समय सभी लोग समझदा थे सेबग समझदा था कि इस राजा की जो दस्टी है मेरी इस्त्री पर है और ये मुझे मानना चाहता है इसलिए वो अपनी पूरी जान लगा के भागा राज आग्या है करनी पड़ी कि बना मारतेंगे क्योंकि अगर डिक्टेटर्शिप है और आप महालोग तंत्र नहीं है क्योंकि राजा का मदद तो डिक्टेटर्शिप है क्योंकि जो गड़ तंत्र है वो साक्य लोगों में तो है कपिल बस्तों में तो है मगर पसंजीत के यहां कौसल नरीस के यहां कौसल में नहीं है तो वो भागता है और भागते भागते उसको ऐसा लगता है कि अरे ये किता दूर है नदी आई नहीं रही है आई नहीं रही है वो ठक जाता है हाफता है और नदी आती नहीं है तो भागते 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 बहाँ पहुंचता है और वहां से लाल मिट्टी लेता है कुमूत का फूल लेता है फिर भागता है सूरत की तरफ देखता है फिर भागता है और सूरज के छुपने से पहले दरवार में पहुँचने वाला होता है राजा को पता चलता है कि वो आने वाला है तो दरवार का गेटी बंद करा देता है क्योंकि उसे तो चाल चल ली है अगर वो समय से पहले आ गया तो पत्री उसके हाँ से निकल जाएगी इसको मिटु दंड प्राप्थ हो तो पर सेशादी करे वहना प्रजा कही कि आपने प्रजा मैंसे ऐसी ही इस्तिव को ले लिया कम से कम एक नाटक तो करे क्योंकि जितनी की सरकारे हैं जितनी मी ग्रवर्मेंट हैं वो डारेक्ट नहीं हाट डालती पर जाबियंए, वो नाटक करती हैं, जितने भी राजा हैं वो नाटक करते हैं, दिखावा करते हैं, और सरकार का कला गोटते हैं, तो उस समय पर था थी तो जो सेवक है वो उसको जानता है भाबता है इसलिए वो क्या करता है अपनी बुद्धी से कि वो जो जोड से चलाता है वो सब को बताता है इस राजा की नियत मेरी इस्त्री पर है मुझे मानना चाहता है मुझे असमें ये काम भेजा मैं वाटर का लिडी भी ले आया ये फूल रखा है गेट पर और ये मिट्टी भी ले आया ये मिट्टी रही है सब लोग सुन लो सब लोग देख लो सब लोग देखो इस राजा की नियत खराब हो गई है ये राजा बेमान हो गया है ये राजा अच्छा नहीं है, ये राजा वेपचारी है, ये राजा कमीना है, ये इतने बड़िया बड़िया वस्त पहनता है, ये सब जूटे हैं, इसका चेरा मुख्रुटा है, ये राजा जनता का सिवक नहीं है, ये जनता का भग्चक है, जानो इस बात को देखो, और वो जेत्वन आराम है, जेत्वन का बाग है, आराम मने बाग बगीचा, जेत्वन का आराम है, वहाँ भगवान बुद्ध है, वहाँ जाके और भिक्कों के साथ में रात को कांपता हुआ, ड़ता हुआ, सो जाता है उधर जब राजा के कानों में ये बात पड़ती है कि इसने सारी परजा को ये बता दिया कि मेरा मनसुबा ऐसा है मेरे मन में ये बात आई है क्योंकि चोर है राजा के मन में किसी परजा को पता हो या ना पता हो मगर खुद राजा के मन में चोर है अब तो धिनोरा पिट गया है तो राजा रात पर कापता है उसको क्योंकि पापी जो आदमी है वो पाप करता है मगर पाप को छुपाता है क्योंकि पापी भी नहीं चाहता कि उसके कार्यों का उसके कमका उसके क्रियाओं का किसी को पता चले है तो कि अच्छे तो सबी बनना चाहते है। मन में पाप है और सामने जुटा बनना चाहता है। तो उसकी छवी गव्रा गई, जनता पता चल गया। तो अपनी छवी टोटने की डर्ण से अपने पाप करम के उजागर होनी की वैसे वो कापता है। और रात वर नहीं सो पाता और उसको रात बड़ी लंबी लगती है कि रात बीत क्यों ने रही और सुबह को उटते ही सबसे पहले वो भगवान बुद्द के पास जाता है, तो भगवान बुद्द से कहता है, कि भगवान रात मुझे बहुत लबी लगी, कटी नहीं, ऐसा लगा कितनी लबी रात है और तब ही वो सिवग उतके आता है, वो कहता है, भगवान कल मुझे योजन बड़ा लंबा लगा, योजन का मतलब है चार जो कोस हैं या 13 किलोमेटर, एक 13 किलोमेटर की बरावर का एक योजन होता है या चार कोस का पढ़ाने समय में, तो कहता है कि मुझे योजन बहुत लंबे लगे, ऐसे लगे कितने लंबे हो गए, यह आ नहीं रहे भगवान बुद्ध ने दोनों की इस्तिती समझी, वो तो पारगामी है आरपार देख लेते हैं उनकी वैथा जानी, उनकी कथा जानी सब चीज़ें का अनुमदन किया देखा क्या है क्या निया विशेशन किया तब उन्होंने ये गाथा कही गाथा नमबर साथ, इस प्रकार है दीघा जागरतो रत्ती दीघं संतस्य योजनन दीघो बालानन संसारो सदम्मन अविजानतन दीघ माने होता है दीघ बोलते ना दीरगायू हो दीरगायू बाद में रे लगा दियास में संसकायित भासा में इसका दीघ है पाली दीघा माने लंबा दीघा जागरतो रत्ती यानि कि जागने वाला जागरतो माने जो जागता है जागरण भी बोखते हैं इसको आगे जागने से बहुत सारे सब्ध हैं जागरतों भी है जागरण भी है यानि कि दीखा जागरणों रगती है रात जागने वाले को लंबी लगती है अगवान बुद्ध कहा रहे हैं कि जागने वाले को रात लंबी लगती है यानि कि जो व् निकले गा, और रहीं निकलते हैं निकलता हैं, निकलता है नहीं, हितनी लबी राज है, सो घंट इहांंस हाए संतस्य योजनंग, संतस्य का मतलब है भै से युक्त, भै से डरा हुआ भैीद, दीघा संतस्य योजनन यानि कि जो डरा हुआ होता है जो भैवाला होता है जो ठका हुआ होता है जो ठका हुआ होता है उसको योजन बहुत लंबा लगता है अब ठका हुआ व्यक्ति चलतो पाएगा नहीं क्योंकि कोई खाए पिए और बुलकुल फ्रैस हो जो ठका हुआ नहीं है उसके लिए 4 मिटर किया, 4 किलो मिटर किया, 400 मिटर किया तो दोरता रहेगा, तो ठका हुआ केते हैं ठका हुआ ये नहीं चल पाएगा, ये तो सब जानते ही हैं, ये तो ठक गया, कोई मन से ठक जाए तो बिल्कुल नहीं चल पाएगा, साइड से ठक ज माने लंबा हो जाता है, बाला नंग माने जो मूर्ख हैं, जो नहीं जानते धम क्या है, जो नहीं चानते के संसार क्या है, संसार का मतलब है सैसार, सैसार का मतलब है निज का सार, निज का सार का मतलब है आना और जाना, यानि जीवन और मिटू, यानि कि दीगो बाला नंग सं संसार उनके लिए बहुत लंबा हो जाता है जो बालंग होते हैं जो इम्मेचोर होते हैं जो नहीं जानते कैसे हुजाता है क्योंकि वो अपना धम का काम सही नहीं करते और पाप में फसी रहते हैं और वो हजारो वार मरते हैं और हजारो वार जीते हैं फिजर्म लेते हैं फिजर्म जीते हैं फिजर्म जीते हैं उनके लिए स्वैम का जो सार है वो बहुत बड़ा हो जाता है सेधमंग अवी जानतंग जो सेधम को नहीं जानता यानि कि ऐसा मोर्क ऐसा बाल जो सेधम को सेधम का मतलब है विस्वास धम को यानि सद्धम सद्धम यानि सद्धम माने होता है विस्वास जो धम के विश्वास को नहीं जानता, उनके लिए संसार बहुत लंबा हो जाता है, वो भव चक्र में फसे रहते हैं, आते हैं, जाते हैं, मरते हैं, फिर जीते हैं, फिर मरते हैं, दौरते हैं, फिर मरते हैं, फिर मरते हैं, ये चक्र उनके लिए चलता रहता है, इससे मुक् की वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना च चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है यह सभी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की क्या हम इसको load कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी तू थियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी तू थियं पी दम्मंग सेनं गच्छामी तू थियं पी दम्मंग सेनं गच्छामी बुखियं पी संदं सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी संदं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं करें पी संदं सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी टतियं पी झाल झाल